जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने भरोसेमंद YouTube channel nursing education news पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि SGPGI Lucknow की तरफ से उन्नीस सौ चौहत्तर पोस्ट के लिए 22 मार्च को जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था उसका रिजल्ट है जारी कर दिया गया है। और ये रिजल्ट आपका रोल नंबर वाइज है, ना कि मेरिट के हिसाब से है। तो आपके रोल नंबर है उस हिसाब से इसमें सीक्वेंस वाइज रिजल्ट दिया गया है। कितनी रैंक तक सिलेक्शन होने के चांसेस है आपकी, हम आपको बताने वाले हैं। फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है ये देख सकते हैं आप। पीडीएफ ऑफिशियल साइट पर चलेंगे उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर ले। साथ ही साथ टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको ज्वाइन जरूर कर ले, वहाँ से आप पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए हम ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं और नॉर्मलाइजेशन कितना हुआ वो देखते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप रिजल्ट है जो यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी टेलीग्राम पे लिंक दे रखा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का, वहाँ से पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट नोटिस है और एक रिजल्ट का नोटिस है। इसमें रिजल्ट के बारे में बताया गया और इसमें रिजल्ट है जो आपका शो किया हुआ है sequence wise, roll number wise और एप्लीकेशन नंबर, मेरिट कौन सी है, जनरल मेरिट कौन सी है वो देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप डाउनलोड कहाँ से करना, ऑफिशियल साइट है, साइट से या फिर टेलीग्राम से पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये पीडीएफ है आपकी, इसमें serial number wise, application sequence number, roll number और application date of birth, applicant date of birth, gender कौन सा मेल फीमेल, नॉर्मलाइजेशन स्कोर कितना हुआ ये आपकी सेक्शन बताएगा। ये जनरल रैंक है जो आपकी टोटल लगभग सेवेंटी फोर थाउजेंड के आसपास से लोगों ने ये एग्ज़ाम दिया था लगभग, तो उनमें से ये आपकी रैंक शो की जा रही है। तो इसमें आप अपना अपना रिजल्ट या फिर रोल नंबर वाइज से आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं या फिर एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर से भी देख सकते हैं स्कोर कितना बना है। इस तरह से ये टोटल कैंडिडेट्स का जो आपका डाटा है वो पंद्रह सौ इकहत्तर पेज में टोटल शो किया गया है। जो रिजल्ट है देख सकते हैं तिहत्तर हज़ार आठ सौ नौ कैंडिडेट ने इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई किया है। अब फ्रेंड्स हम देखेंगे कि आपकी टोटल वैकेंसी के हिसाब से कितनी रैंक तक आपका सिलेक्शन होने के चांसेज हैं। तो हम सबसे पहले जनरल का देख लेते हैं फ्रेंड्स कि जनरल की इस रैंक तक मैं कहूँगा उस रैंक तक मैक्सिमम, मैक्सिमम मैं थोड़ा ज़्यादा ही बताऊंगा, लेकिन उस रैंक से नीचे के कैंडिडेट ही इसमें क्वालिफाई कर पाएंगे फाइनल रिजल्ट में। तो फ्रेंड्स अब देख लेते हैं उसके बारे में। तो फ्रेंड्स ये था उन्नीस सौ चौहत्तर पोस्ट का, जिसमें वैकेंसी थी आपकी सबसे ज़्यादा यूआर की एक सौ सत्तानवे ई डब्ल्यू एस, पाँच सौ तैंतीस O B C, thirty nine S T और चार सौ पंद्रह एस सी की टोटल वैकेंसी उन्नीस सौ चौहत्तर पोस्ट में थी। और इसमें कट ऑफ की बात कही थी वो लगभग ये कट ऑफ आप देख सकते हैं अभी भी स्क्रीन पे। इससे इसमें नॉर्मलाइजेशन है जो आपका तीन से चार मार्क्स बढ़े हैं, क्योंकि जिस कैंडिडेट के हमने देखे हैं उनमें सिक्सटी एट से सेवेंटी वन पॉइंट लगभग एटी थ्री के आसपास स्कोर बढ़ा है, तो मतलब तीन से ऊपर ही बढ़ा है। तो इस तरह से आपका भी स्कोर ज़्यादा ही हुआ होगा, किसी किसी के कम हो चुका होगा। तो अब आपको हम बता देते हैं कि इसमें आपके जनरल कैंडिडेट है उनकी रैंक, यूआर कैंडिडेट की हम बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, यूआर की रैंक अगर आपकी एक हज़ार और एक ग्यारह सौ के मैक्सिमम इसमें हैं तो आपके सात सौ नब्बे पोस्ट में जो आपकी सीट है जो कंफर्म हो सकती हैं। रैंक देख सकते हैं फ्रेंड्स, अगर आपकी जनरल रैंक एक हज़ार के बीच में, एक हज़ार से नीचे ही हैं तो आपका सिलेक्शन श्योर है। एक हज़ार में इसमें थोड़ा ज़्यादा ही है सौ, तो आप मान सकते हैं कि नौ सौ तक कैंडिडेट जनरल रैंक फाइट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये नौ सौ तक आपकी रैंक है तो जनरल से फाइट कर लेंगे। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में लगभग आपकी पाँच सौ पचासी, लगभग पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ से ऊपर ही पोस्ट है, तो इसमें ओबीसी की आपकी लगभग पैंतीस सौ के आसपास में, सॉरी ओबीसी के लिए आपका लगभग दो हज़ार और पच्चीस सौ के बीच में आपकी रैंक है, तो आपका सिलेक्शन ओबीसी कैटेगरी से हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना आपकी रैंक कौन सी है और किस कैटेगरी से अब आपका फाइनल रिजल्ट आने के बाद में हुई है। एससी की बात करें तो इसमें चार सौ पंद्रह की पोस्ट आसपास है, तो आपका इसमें मान सकते हैं कि तीन हज़ार से लेके तैंतीस सौ या फिर पैंतीस सौ के बीच में आपकी कट ऑफ जो आपकी फाइनल रैंक है, तो इसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लिस्ट में नाम आ सकता है, यहाँ तक आप मान सकते हैं। और एसटी की तो इसमें तो फ्रेंड्स चार हज़ार से नीचे लगभग अड़तीस सौ और चार हज़ार के बीच में आपकी रैंक है, तो इसमें आपका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। ई डब्ल्यू एस की बात करें, ई डब्ल्यू एस में फ्रेंड्स आपकी रैंक है जो आपकी बाईस सौ या फिर पच्चीस सौ इसके बीच में है, तो आपकी ई डब्ल्यू एस में कैटेगरी से आप सिलेक्शन ले सकते हैं। ई डब्ल्यू और ई डब्ल्यू एस का हो गया, यू आर का हो गया, O B C, S C, S T सभी का बता दिया फ्रेंड्स। और पी डब्ल्यू डी उनकी तो कोई मतलब पोस्टें भी बहुत कम थी, तो उनकी तो कट ऑफ ज़्यादा रहनी है। रैंक मतलब जितनी कम रैंक होगी उसमें आपका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। तो ये मैंने आपका ऊपरी ऊपरी डाटा है जो बता दिया है। तो आप अब आपको बताना है कि आपकी रैंक कितनी है और कौन सी कैटेगरी से, नॉर्मलाइजेशन कितना स्कोर हुआ, पहले स्कोर कितना था, इस नॉर्मलाइजेशन कितना हुआ। तो फाइनल कट ऑफ आप मान सकते हैं कि अगर जनरल कैंडिडेट की बता देता हूँ फ्रेंड्स, तो अगर आपके सेवेंटी टू, सेवेंटी फाइव है तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नाम लिस्ट में आ सकता है। तो फ्रेंड्स ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।